नवस्कार बिहारी नीज देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ नेहा आज है 13 अक्टूबर दिन रभीवार खबरों की ओर बढ़ने से पहले सबसे पहले नज़र डालते हैं सुर्खियों पर बिहार में बढ़े की IT कंपनिया रुजगार के लिए नहीं जाना होगा बाहर IT कंपनियों को आकरसित करने की रणनी की बिहारी बर्थ डे स्पिसल में आज बात होगी असोख कुमार के बिहार के भागलपूर के रहने वाले हैं अश्रुक कुमार अपने करियर में 300 से फिल्में कर चुके हैं अभिनेता असोख कुमार अंचल कारिया लोग की वोगी सनक्षा मुख्य सची उजय संग ने दिये निर्देश भूमी सुधार कारियों में आएगी पारदर्शिता धुमधाम से मना अगया विजय दश्मी का पर्व स्रीम ने तीस ने किया रावन का दहन सैकडों की संख्या में उम्रा लोगों का हो जो डेविट कार्ड खो जाने पर करे ये उपाय कार्ड को तुरंत करे ब्लॉक डेविट कार्ड चोरी की करे रिपोर्ट सीवियसी ने बोट परिक्षा के लिए जारी की गाइडलाइन्स छात्रों की 75-30 उपस्तिती अनिवारे स्कूलों को रखना होगा अटेंडरिस का रिकॉर्ट एमस धोनी ने बदला लोक धोनी का नया लोक वारल आईपेल 225 में नजर आएंगे धोनी अब खबरे बिस्तार से नेस्टल फर्टिलाइजर्स लामिटेड ने नौन एग्जोक्यूटिब पदों के लिए भरती नोटिफिकेस न जारी किया है कुल 336 पदों पर न्युक्तिय की जाएंगी आवेदन पर किरिया बेते 9 अक्टूबर 22 से सुर हो चुकी है और अंतिम तिथी 8 नौबर 22 है अगर आपने किसी वानेता प्राप्त बोर्ड या विस्विद्यालेसी, दसवी, आईटी आई, बारहवी, डिपलोमा, बैचलर डिग्री या बीएस्सी की डिग्री प्राप्त की है तो ये औसर आपके लिए है, आपकी आईउस्सीम 18 से 30 साल के बीच होनी चाहिए आवेधन करने के लिए एक शुकुमिद्वार अधिकारीक वेबसाइट हमारे स्क्रीन पर दिखाये गए वेबसाइट पर जाकर आवेधन कर सकते हैं बिहार सरकार ने राजमे आईटी कमपनियों को आकरसित करने और रोजगार स्रिजन को बढ़ावा देने के लिए एक नई रणनीती के तहट बड़ा कदम उठाया है सुचना परदोगी की विभाग के नत्रितों में जल्धी बैंगलोरू पुने और हैदराबाद जर से परमुख आईटी हब में रोड़ सू आयूजित किया जाएगा इस रोड़ सो का मुख्यों देश से आईटी निवेशकों और परदोगी की कंपनियों को बिहार में निवेश के लिए प्रुत्साहित करना है बतादे कि हाल ही में लागों की गई आईटी निती 24 के तहट राज्यो सरकार ने निवेशकों के लिए कई आकरसक सुविधाय प सब्सेटी सामिल है जहां प्रती करमचारी प्रती माँ पाच रिया रुपए की सब्सेटी दे जाएगी बिहारी बॉर्थडे स्पेसल में आज बिहार के अभिनेता असुक कुमार की बात होगी बॉलिबुड एक्टर अश्रुक कुमार की आज 112 जनम दिन है 13 अक्टुबर 19 11 को भागलपूर में दादा मोनी में उनका जनम हुआ था अश्रुक कुमार ने अपने करियर में करीब 300 फिल्में की हैं असुक कुमार की पैचान एंटी हीरो के रूपे हुई थी उन्होंने किस्मत में एंटी हीरो का करदार नभाया था उन्होंने तबला भी सिखा हुआ और रेखा के फिल्म खुबसूरत में उन्होंने बकाइदा बोलो के साथ तबला प्ले किया था अश्रुक कुमार को कई अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है राजगीर में 11 से 20 तवंबर तक होने वाली एसियन महिला होकी परत्योगता में भाग लेने वाली टीमो की मेजबानी के लिए गया जिला परसासन पूरी तरह तयार है चीन, जापान, मलेसिया, दक्षिड, कोरिया, थाइलेंड और भारत की टीमो के खिलाडियों और उनके साथियों को बोदगया में होटल हायात पैलिस और दबुद्धा रिसोर्ट में ठहरा जाएगा इस बार विभिन देशों से आने वाली टीमो के लिए उनके देश के अनुसार उच्च गुरवत्ता वाले भोजन की ववस्था की गई है जिलाग पुलिस भी इन खिलाडियों की सुरक्षा को लेकर सजग है डीम डॉक्टर त्याग राजन ने रिसोर्ट में ववस्थाओं का निरक्षड करते हुए कहा कि सभी पैलों पर ध्यान दिया जाएगा बुराई पर अच्छाई की जीत का परतिक बिजय दस्मी पर्ब धुम थम से मनाया गया शहर से गाउत कई अस्थानों पर रावड के पुतलों का देहन किया गया वईरा जानी पत्ना के गाधी मैदान में भी बिते दिन 80 फिट के रावन का पुतला देहन किया गया जोसमें मुक्यमंत्री राजवपाल सहीत कई गड़माने लोग सामिल हुए रावड कुमकरन और मेघनात का पुतला एको फ्रेंडली पटाकी से जलाए गया इस दौरान रावड दहन को देखने के लिए भारी संख्या में लोगों का होजूम उमड़ा था इस दौरान सुरक्षा के भी ब्यापक अंतजाम किये गये थे इसे के साथ दस दिनों तक मनाया जाने वाला दुरगापूजा हासी खुसी के साथ समाप्त हुआ अगर आपका डेविट कार्ड खो जाता है तो परिसान मत हुए आप तुरंत अपने बैंक को सुचित करिए आप ये काम बैंक की साखा मोबाइल आप फोन बैंकिंग नंबर या इंटरनेट बैंकिंग के माधियम से कर सकते हैं समय पर सुचना न देने पर बैंक नुक्सान के लिए जिम्मेदार नहीं होता है इंटरनेट बैंकिंग के माधियम से भी आप अपना खोया हुआ कार्ड ब्लॉक कर सकते हैं और आपको इसके सफल होने के पुश्टी मिलेगी यदि आपको लगता है कि कार्ड चोरी हुआ है तो नजदेगी पुलिस एस्टेशन में फायार दर्ज करवानी चाहिए पुराने कार्ड को ब्लॉक करने के बाद आप नए कार्ड के लिए आवेदन कर सकते हैं जिसमें बैंक कुछ चार्ज ले सकता है ब्यार का परसिधिन नागी नक्टी पक्षी अभ्यारन अब दाग विभाग के माध्यम से देश भर में अपनी पहचान बनाएगा बिते दिन इस अभ्यारन के परतिक का स्टांप जारी किया गया है इसका सुभारम मुंगेर की डाग का दिक्षक, आसुतोस कुमार और अनुमंडल डाग पराधिकारी अभी से कुमार ने किया उन्होंने बताया कि इस स्टांप से अभ्यारन का नाम दूर दूर तक पहुचेगा जिससे पर्यावरन सुन्रक्षड और अस्थानिय धरोहरों के परति जाग रूपता बढ़े है बिहार में 12 किसानों के लिए क्रिसी इन्पुट अनुदान यूजना का वेदन बेटची अक्टूबर 2014 जारी है यह यूजना उनकिसानों के लिए है जिनकी फसल 12 से परभावित हुई है किसान अपनी सिकायतों और आवेदन करने के लिए हमारे स्क्रिन पर दिखाये गए इन दोनों बैप साइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं या अधिक जानकारी के लिए किसान कॉल सेंटर के टॉल फ्री नंबर हमारे स्क्रिन पर दिखाये गए इस नंबर पर संपर कर सकते हैं या अपने संबंधित जिलाक्रिसी प्रादिकारी से बात कर सकते हैं बदादे कि वर्षासरित फसल छितरी के लिए 8500 रुपए प्रती हैक्टर सिंचित छितरी के लिए 17000 प्रती हैक्टर सास्वत बहु वर्षिये फसल के लिए 22500 रुपए प्रती हैक्टर के सापसे अनुदान किरासी ये ध्यान देने योग है कि ये अनुदान प्रती के सान मिस्रा उतरखंड की हल्दवानी में अपना धमाल मचाने वाले हैं बतादे की हल्दवानी में कुमाउद द्वार महत्सो का यूजन 15 से 19 अक्टूबर तक चलेगा इस महत्सों में बिहार के सुपरसिद फिल्म अभिनेता स्वंज मिस्रा और पार्सो गाई का मैतलि ठाकुर अ बिहार सरकार निराज्य की तेज जिलों के अंचल कार्यालियों का निरक्षड और समयक्षा करने का निर्ण न लिया है निरक्षड के लिए 9 अधिकारी जीमेदार होंगे जिनका मुख्य लक्षे कार्यालियों में आने वाली समस्याओं की पहचान कर तौरित समधान करना है हाल की समय में अंचल कारियालों में भर्ष्ट चार की बढ़ती सिकायतों को देखते वी मुख सचीव के निर्दीश पर या निरक छड़ किया जा रहा है पहले चरन में पट्टा गया और भागलपूर जैसे पर मुख जिलों की अंचलों का निरक छड़ किया जाएगा जोरान ओनलाइन दाकिल खारीज भूमी हस्तांतरण और लंबित वादो का सामधान सुनिश्चित करने पर विसीस ध्यान दिया जाएगा राजस्व एम भूमी सुधार बिभाग के सचीव जैसंग ने जिला दिकारियों को आउस्यद नर्दिश दिये है बियार के मुझपर पुर्जिले की 486 स्कुलों की 589 सिक्षकों ने इस सिक्षकों को स्पोटल पर अपनी हाजरी नहीं लगाई जिसके चलते उनकी सैलरी रोक दी गई है जला सिक्षा दिकारिया जैकुमार सिंग ने बताया कि ये कारवाई नियमों के उलंगन के कारण की गई है उन्होंने असपश्ट किया कि एक अक्टूबर से वेतन का भुकतान केवल ऑनलाइन हाजरी के अधार पर ही होगा D.E.O. ने सिक्षकों और प्रधाना ध्यापों को कोच चितावनी दी है कि यादी वे नियमों का पालन नहीं करते तो उनकी सैलरी में कटावती की जाएगी इस सिक्षकों को निर्देश दिया गया है कि वे स्कूल में हाजरी लगाते समय मोबाइल से फोटो खीच कर अपलोड करें अगर कोई सिक्षक बिना अनुमति के अनुपस्तित पाया गया तो उनकी अनुपस्तिती को अकास्मिक आउकास से जोड़ दिया जाएगा विहार सरकार ने राजे के चार परमुक शहरो मुझाफरफूर भागलपूर दरवंगा और गया में मेट्रो रेल सिवा के परिचालन को लेकर संभायता अध्यान सुरू कर दिया है इस अध्यान में एक विसेश एजेंसी ग्राउंड लेबल पर डेटा एकठा कर रही है और सहरो के परमुक श्टेक होल्डर से उनकी राय भी ले जा रही है सरकार का लक्ष ये जानना है कि क्या इन शहरों में मेट्रो सिवा किया सकता है और यदी है तो कौन से रूट इसके लिए सबसे उप्युक्त होंगे ये अधियन अगले कुछ महीनों में पूरा होने के उमीद है उसके बाद एजनसी अपने अनुसंसा पेस करेगी जिससे ये तै होगा कि मेट्रो सिवा किस रूट पर सुरूट की जाए मौसम बिभा के पुरानुमान के अनुसार अगले कुछ दिन तक बिहार के कई जिलों में मौसम सुस्क रहने की संभावना है उसके बाद उत्तर पच्छीम उत्तरमद्धे उत्तर पुर्व और दक्षिड मद्धे विहार के अधिकांस जिलों में कुछ हस्तानों पर पुट बारिस हो सकती है इस दौरान अधिक्तम तापमान 32-36 डिग्री सेल्सियस और न्यूंतम तापमान 22-26 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है फिलाल बिहार में मौसम को लेकर कोई चेतावनी जारी नहीं की गई है बिहार में पुड सराब बंदी के बावजूद अवायद सराब का कारुबार जो है थमने का नाम नहीं ले रहा है और बिते दिन वेतिया जिले के पुरसुतम पुर पुलिस ने बड़ी कारवाई करते हुए घोडा सहन कैनाल के पास एक कारसी नेपाल लिर्मित कस्तूरी पुलिस ने 11 जूट की बोरे में रखी सराब को जब्द किया लेकिन तसकर भागने में सफल रहे है पुलिस ने गुप सूचना के अधार पर ये कारवाई किया और अब तसकरों की पहचान कर FIR दर्ज करने की तयारी हो रही है SP सोरे सुमन ने इस घटना के पुश्टी की और कहा कि इस कारवाई से सराब के धन्द बाजो में हरकम पमचा हुआ है भारतिय रेलवे में सफर करते समय यात्रियों को कुछ नियमों का पालन करना जरूरी है यादि आप second class का टिकेट लेकर first class में सफर करते हैं तो आपको जुर्माना शुर्णा भर्ना पर सकता है जिसमें आपका टिकेट है अधिक सकते नियमों के तरत यादी आप वेटिंग टिकेट लेकर स्लेपर या एसी कोच में सफर करते हैं तो टीटी आपको बीच में ही ट्रेन से उतार भी सकता है या फिर वे आपको जिस एस्टेशन पर पकड़ता है और वहाँ से ट्रेन चली थी वहाँ से लेकर आप से बीच का किराया भी वसूल सकता है ऐसे वे यात्रियों को सही टिकेट के साथ यात्रे करना ज़रोरी है नालंदा जले में स्वास सिवाउ को एक नया आया मिला है जहां सिलाव परखंड में एक नौनिर्मित सामुदाइक स्वास किंद्र काउद घाटन किया गया लगबग साथ करोर रुपए की लागत से बने इस स्वास्त केंद्र का उद्गाटन ग्रामिड विकास मंतरी सर्वन कुमार और नालंदा के सांसद कौसलेंद्र कुमार ने मिलकर किया इस अत्याधूनिक केंद्र में OPD सिवाउस लेकर आपात कालिन चिकत्सा तक की सभी सुइधाय उपलब्ध होंगी जिससे स्थानी लोगों को गुर्वत्ता पूर्श स्वास्त सिवाय मिल पाएंगी मंतरी सरवन कुमार ने उद्घाडन समारों में बताया कि इस केंद्र की कुछ कम्या पहले थी जिन्हें अब दूर कर लिया गया है ब्यार के कटिहार से खबर है जहां बीजेपी के विदान पारसदा सोक अगरवाल के भतीजे गौतम को कटिहार रेल एसपी डॉक्टर संचय भारती द्वारा सार्वजनिक अस्तल पर थपड मारने का मामला सामने आया है और इसका वीडियो जो है सोसल मेडिया पर तेजी से वारल हो रहा है इस घटना का वीडियो एक अड़वोकेट में सूट किया है वीडियो में अड़वोकेट ये भी कहते हुए सुनाई दे रहा है कि आप मजिस्टेट है क्या इस तरह का बेवाहार उचित है वैस वेडियो के वाइरल होते ही BJP MLC असोक अगरवाले मुख्यमंदरी ने तीसकुमार्स को इसकी जानकारी देते हुए कारवाई की मांगी है ब्यार के उप्पुख्यमंदरी समराच चौधरी ने बिते दिन पांच दिसरत्न मार्गसिक अपने सरकारी आवास में ग्रीप परवेश कर लिया इस वह के पर उन्होंने पतरकार उसे बातचीत में कहा कि बंगला डिस्प्यूटेड नहीं होता लोग डिस्प्यूटेड होते हैं समराच चौधरी ने इस पश्ट किया कि उन्हें फर से डिप्टी सीम बनने की कोई एक्षा नहीं है और उनके लिए बिहार का विकास सबसे मैत पूर है बता दे कि ये बंगला अब तक किसी भी उप पुख मंतरी के लिए लख्की साबित नहीं हुआ है क्योंकि हर किसी ने अपने कारेकाल पूरा नहीं किया है यही कारण है कि समराच चौधरी के गिरी परविस के साथ ही कई सवाल उठने लगे हैं जिन पर उन्हों उन्होंने जिन पर उन्होंने जवाब दिया कि कमिलाडू में हुई मैसूर दर्भंगा बागमती एक्सप्रेस दुर्घटा में उन्हीं इस लोग घायल होने की घटना पर राज़त के राज़सवा सांसल मनुझ कुमर जाने पीए मोधी पर गंबिर सवाल उठाये हैं उन् लेकिन ट्रेन दुर्घटनाओं की संख्या भी कम नहीं हो रही है ऐसे वी यह सवाल उड़ता है कि रेलवे की सुरक्षा और सुरक्षा उपायों के लिए कितनी गंभरता से काम किया जा रहा है हर्याना विदांसभाद चुना में कॉंग्रिस के आरपर कंद्री एक अपड़ामंतरी गिरदाश सण्ग ने कॉंग्रिस और रावल गाधी पर कड़ी टिपनी की जिसमें उन्होंने कहा कि हर्याना की जनतानी कॉंग्रिस को असपच नकार दिया है उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस आत्मों मंथन करने के बजाय चुनावायूग पर बीजेपी के साथ मीली भगत का रोप लगा रही है गिर्राज सुंग ने राउल गाधी के स्तिती पर भी चुटकी लेते वे कहा कि वे बार बार लॉंचिंग पैड पर आते हैं लेकिन सफल ही नहीं हो पाते हैं हर्याना में कॉंग्रिस ने चार दरजन सीटों पर चुनाव लड़ा लेकिन केवल छे सीटों पर जीत हासल की धोनी का लुक हमेशा चर्चा का विसर रहा है हाली में उन्होंने अपने नए हैर श्टाइल के साथ एक बार फिर फैंस को अच्छा मृत कर दिया हारे रंग के चसमे में विबहाद खौप सुरत लग रहे हैं आकरसक लग रहे हैं उनकी टीम चेनई सुपर किंग्स ने इस की तस्वीरे जो है सोसल मेडिया पर सेयर की है इस बार आई पेल में धोनी के लिए नियम भी बदले गए हैं अब उन्हें अब उन्हें अनकाप्ट खिलाडी के तौर पर रेटेन किया जा सकेगा जिससे चनई सुपर किंग्स को काफी पैसे की बचत होगी धोनी ने 2020 में इ जरूर बताईएगा आजे के दिन सन 1999 में अटल बिहारी बाच पे इतिसरी बार भारत के प्रधान मंत्री बने आजे आजे के दिन 286 में बांगलादेश के मौम्मद यूनियूस और उनके द्वारा स्थापित ग्रामिर बैंक को नोबल पुरुसकार मिला था आजे के दिन सन 2008 में राइबरेली में रेल कोच फैक्टी के अस्थाफरा के लिए दी गई जमीन के मामले में एलाहबाद हाई कोट की लखनाव पिठ ने यथा इस्तिती बनाय रखने के आदिस दिया आजे के दिन सन 2013 में मध्यपरदेश के दतिया जिले में भगदर से 109 लोगों की मौत हो गया था केंदरी बादमिक सुक्षा बोर्ड ने 10 वी और 12 वी की परिक्षाओं के लिए नई गाइडलाइन्स जारी किया है तो जर पचीस की बोर्ड परिक्षा में सामिल होने के लिए छात्रों को 75-35 उपस्तिति या निवारे होगी जिन छात्रों के जिन छात्रों की उप भी आउसिक होंगे इसके अलावा सीबीसी स्कूलों में आउचक निरक्षड कर एटेंडेंस की जाज कर सकता है अगर रिकॉर्ड सही नहीं पाया गया तो इसकूलों की मानियतार रद हो सकते हैं और छात्रों को परिक्षा में बैटने से भी रोका जा सकता है मॉनिटर की सफाई करने के लिए कुछ हसान तरीके अपनाईए सबसे पहले मॉनिटर को बंद करें और पावर केबल को अनप्लग कर दें इसके बाद मुलाएं माइक्रो फाइबर कपड़े का इस्तमाल करें ताकि स्क्रीन पर खरोच नहीं आए अगर धूल ज़्यादा जम और बेजल को भी साफ करना ना भूले ताकि धूल और गंदगी हट सके क्या आपको भी भारतिये दुरसंचार बिन्यामक प्राधिकरण के ओड़ से कॉल करके ये दावा किया जा रहा है कि फोन के असवान ने बैवहार के कारण आपका मबाईल नंबर जो है जल्द ब्लॉक से फर्जी बताया है ऐसे कॉल अगर आपके पास आते हैं तो आप बिल्कुल साउधान रहिए हम हम प्रती दिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो की बिप्यसी बिहार पुलिस दारुगा समेत एससी जैसे अन्य परतियोगी परिक्षाओं में काम आएंगे सवाल इतिहास से होगा बिहार स्पेसल विज्ञान करेंट अफ्यर्स वर्भुगोल से रहेंगे पूछे गए पांचों सवाल में आपने सही कितना उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएगा हमारा पहला सवाल है हाली में प्यमोदी ने भारती में किस हर्मिकिया ऌपिसले मुंबाई प्यश्रें और ऊपटली है अमरावती इसका सही अंसर होगा मुंबाई हाले में प्यहार का दूसरा ताइगर डे जर बनाने के मंजूरी किस जिले को मिले ओप्षन नैं के श्रण से माहारार और इसका सही ओटर होगा क्यामूर IIT वरांसे ओप्शन B है, IIT मुंबई, ओप्शन C है, IIT डिली और ओप्शन B है, IIT खलतपूर, इसका सही उत्तर होगा IIT डिली, माबोधी मंदिर बिहार में कहा असे था, ओप्शन A है, पत्ना, ओप्शन B है, बोध गया, ओप्शन C है वैसाली और ओप्शन D है, राजगिर, इसका सही उत्तर होगा B, बोध गया बिहार में साक्षर्ता अभियान कब प्रारंभ हुआ था ओप्सन A है 1937, ओप्सन B है 1912, ओप्सन C है 1935 और ओप्सन D है 1921, इसका सही एंसर होगा 1937 बिते दिन हमारे द्वारा पुछे का सवाल का जवाब आप लोगों में से बहुत लोगों ने हमारे कमेंट बॉक सेक्षन में लिकर दिया है जिनों ने हमारे द्वारा पुछे का सवाल का जवाब दिया है दुरगा पूजा में क्या अलग था जो आपको पसंद आया आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सक्षन में लिग कर जरूर बताएं बिहार के तमाम ख़बरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे हैं बिहारी नूज और साथ ही अगर आप यूटूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो लाइक और फालो जरूर किजिएगा धन्यवाद